रोल मॉडल का मतलब ये है आपने एक आम का पेड़ और एक नारियल का पेड़ लगाया आम के पेड़ ने देखा रहे मुझे उसकी तरह बनना है और उसने अपनी सारी टहनिया काट ली सद्गुरु जी मैं समझता हूँ कि हमें किसी और में समानताएं नहीं ढूणनी चाहिए फिर हमारे रोल मॉडल क्यों होते हैं रोल मॉडल? लोग मुझसे पूछते रहते हैं सद्गुरू आपका रोल मॉडल कौन है मैं उनसे कहता हूँ मैं मॉडल्स के साथ रोल नहीं करता आप ये सारी चीजें पश्चे में सभ्यताओं से अपना रहे हैं यहां हमने कभी रोल मॉडल नहीं बनाए जरा मुड़ कर इस संस्कृति को देखिए इसका उदेश है लगातार विक्सित होना रोल मॉडल का मतलब दरसल ये है आपने एक आम का पेड लगाया और एक नारियल का पेड लगाया एक साथ नारियल का पेड सीधा और लंबा हो गया आम के पेड ने देखा अरे मुझे उसकी तरह बनना है और उसने अपनी सारी टहनिया काट दी और सिर्फ एक बची ये इस तरह है ये एक बेकार आम का पेड होगा हां? आपको रोल मॉडल की जरुरत नहीं है बात ये है कि हम लोगों को खास कर युवाओं को गाजर या छड़ी से हाकने की कोशिश कर रहे है उने कोई लालश दीजे या थोड़ा सा पीट दीजे ये सरकस का बंदर होने जैसा है आप चाते हैं कि सरकस का बंदर कर्टब दिखाए आप उसे एक केला दीजे वो कर्टब दिखाएगा और फिर इस तरह बैठ जाएगा फिर आपको एक और केला वहां लटकाना पड़ता है, वरना वो करतब नहीं करेगा इस तरह मत बनिये, आप सब खास कर, मैं देखता हूँ मैं इस संस्था के बारे में नहीं कह रहा, दुनिया भर में मैंने हर एक बिजनिस संस्था में बोला है मैं देखता हूँ कि बहुत खराब हो गया है हर कोई सोच रहा है, मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या मिलेगा बहुत कम लोग सोच रहे हैं कि मैं क्या बना सकता हूँ वैसे भी अपने जीवन के अंत में आपको क्या मिलने वाला है हम आपको दफना देंगे या जला देंगे आपको बस यही मिलेगा आपको क्या पसंद है क्योंकि कई बार आप इस वज़े से भी नौकरी से निकाले जाते हैं एक बार शंकरन पिल्लय को नौकरी से निकाल दिया गया देखें, मैं बस इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि अभी आप एक स्कूल में है यहां वो आपको निकाल नहीं सकते जब तक कि आप कुछ एक दमी गलत चीज न करें मगर बाहर, छोटी-छोटी चीज़ों पर आपको निकाला जा सकता है जैसे-जैसे मार्केट एकॉनमी बढ़ती और कई गुना होती है लोगों को बस ऐसे निकाला जा सकता है शंकरन पिल्लय को निकाल दिया गया बस क्योंकि उसने एक साधरन सा सवाल पूचा था smoking या non-smoking इतनी सरल से चीज़ के लिए किसे आदमी को क्यों निकाल दिया जाए मगर उसे पूचना ये था कि जलाना है या दफनाना है तो वो क्या है जो इस जीवन के अंत में आपको मिलने वाला है आपको कुछ नहीं मिलेगा बस इतना है कि क्या आपने एक तीवर और भागिदारी वाला जीवन जिया आपके पास बस यही एक चीज़ है आपको क्या मिला, मुझे क्या मिला, आपको क्या मिला, मुझे क्या मिला ये बक्वास है मगर खासकर business school में ये बहुत महत्वपून हो गया है अमेरिका के बिजनस स्कूलों में कोई किसी चीज के बारे में नहीं सोच रहा आपकी पहली सैलरी क्या है? पिछले बैच को पहली सैलरी कितनी मिली थी? मुझे उससे थोड़ा ज्यादा मिलना चाहिए बस यही क्योंकि सब कुछ गोल ओरियंटेट हो गया है प्रक्रिया की कोई एहमियत नहीं रह गई है हर साल नवंबर में हमारे आप बिजनस का रिक्रम होते हैं मेरे ख्याल से आपने कुछ तस्वीरे देखी रतन टाटा और बाकी लोगों की देश के सभी प्रमुख बिजनस लीडर्स आ चुके हैं हर साल हमारे पास 200 CEO होते हैं जो साड़े चार दिन की ट्रेनिंग लेते हैं जिसे इंसाइट कहते हैं पिछले साल इनमें से एक जो एक काफी बड़ी मल्टिनेशनल कंपनी चला रहे हैं वो बुले सद्गुरू हम देश के I.M. और I.I.T. से सबसे अच्छे लोगों को चुनते हैं और उन्हें साल दर साल अधिक से अधिक वेतन देते हैं मगर आप आपके पास यहाँ एक भी I.M. नहीं है मैंने का मेरे पास केवल स्कूल डॉप आउट्स है मगर आपकी संस्था हमारे कॉर्पोरेशन के मुकाबले कहीं बहतर तरीके से चलती है ऐसा कैसे है मैंने का देखिए बात बस इतनी है आप लोग गोल ओरियंटेड यानि लक्ष केंद्रित हैं आप कहीं पहुँचना चाहते हैं यहाँ जो लोग मेरे ले काम कर रहे हैं यह भी नहीं जानते कि जाना का है उन्हें फर्ग भी नहीं पड़ता कि वो कहां जाते हैं वो बस यहीं जानते हैं कि वो प्रक्रिया के लिए पूरी तरह समर्पित हैं अभी वो जो भी कर रहे हैं वो उसके लिए इतनी पूर्णता से समर्पित है कि उनके अंदर जो कुछ भी है, वो उसे एक काम में अभिव्यक्त हो रहा है. एक इंसान यही कर सकता है, या तो आप अपना बेस्ट कर रहे हैं, या अपना बेस्ट नहीं कर रहे हैं, है न? भले ही आप किसी के जितना अच्छा ना कर सकें, मगर सवाल यह है कि क्या आप अपना बेस्ट कर रहे हैं, अपने जीवन के हर पल में, इसके लिए आपको भक्ती की जरूरत है. मैं भक्ती शब्द का इस्तिमाल विशेश रूप से कर रहा हूँ, क्योंकि भक्ती का मतलब लोगों को लगता है कि मंदिर जाना, या चर्च जाना, या मस्जद, या उनकी जो भी मंजिल है. नहीं, मुझे बताईए, क्या कोई भी, किसी भी क्षेत्र में, चाहे वो खेल हो, संगीत, कला, बिजनस, आध्यात्मिक्ता, राजनीती, जो भी हो, क्या कोई व्यक्ती, किसी महत्वपून उपलब्धी को हासल कर पाया है, अपने काम के प्रती समर्पित हुए बिना, कैसा ह हुआ है, क्या कोई कहीं पहुचा है, मैं पूछ रहा हूँ, उन्होंने और सच चीजें हासल की है, शायद उन्हें और ज्यादा वेतन मिल गया, मगर उन्होंने कुछ महत्वपून नहीं किया, तो आपको ये तै करना है, कि आप एक साधारन जीवन जीना चाहते हैं, या आ इससे अनुभव करने के तरीके में है, उसमें नहीं जो आपके पास है, जो आपके पास है, वो कुछ समय बाद आपकी हसी उड़ाएगा, अगर आपका अनुभव अच्छा नहीं है, तो लोग महल में रहकर भी दुखी हो सकते हैं, तो आपके पास क्या है, ये मुद्दा ह ही नहीं आप हर चीज का अनुभव कैसे करते हैं ये मुद्दा है है ना मगर अभी पूरी दुनिया इस दिशा में चली गई है आप युवाओं को ये बदलना चाहिए आपके अनुभव की तीवरता इससे ज्यादा महत्वपून है कि आपके पास कितनी सारी संपत्ति है है न है ना महत्वाओं को ये कुल फिएए पूरी दुनियार अनुभव का अनुभव की तुनिया थे चाहिए ना ना महत्ति हैएए पूरी धुछवाचा ये झाल